बीबीसी दुनिया में आज देखिए, घाटी में रहने वाले कई कश्मीरी पंडित क्यों हैं खौफजदा। डर के साए में जी रहे हैं घाटी में रहने वाले कई कश्मीरी पंडित और गैर कश्मीरी, कई तो जम्मू वापस आए। बीबीसी से बात करते कई लोगों ने सरकार के रुख पर जताई निराशा, दिखाएंगे खास रिपोर्ट। बीबीसी दुनिया में आपका स्वागत है, मैं हूं उदित मेहरा। कश्मीरी पंडितों की बात कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। भारत में कोरोना लॉकडाउन का फैसला सरकार ने किसकी सलाह पर लिया था? केंद्रीय सूचना आयोग ने पीएमओ को दिया जानकारी देने का निर्देश। बीबीसी की ओर से सूचना के अधिकार यानी आरटीआई के तहत मांगी गई थी जानकारी, लेकिन पहले पीएमओ ने जानकारी देने से किया था इनकार। श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने विपक्षी सोशलिस्ट लीडर दिनेश गुणावर्धने को बनाया देश का नया प्रधानमंत्री। एक दिन पहले ही व्यापक जन विरोध के बावजूद राष्ट्रपति बने थे रानिल विक्रमसिंघे। कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन के प्रमुख ने कहा, जिन देशों में समलैंगिक होना है अपराध, वहां भविष्य में कॉमनवेल्थ गेम्स होने की संभावना है कम। अगले हफ्ते बर्मिंघम में होगा कॉमनवेल्थ गेम्स का आगाज, जिसमें तिरतालीस समलैंगिक खिलाड़ी भी होंगे शामिल। यूरोप के कई देशों में तमाम कोशिशों के बाद भी अभी तक धधक रही है जंगलों में लगी आग। दक्षिणी यूरोप में चढ़ता पारा तोड़ रहा है पुराने तमाम रिकॉर्ड। चीन के कई इलाकों में भी तापमान बढ़ने की आशंका। फरवरी में जंग शुरू होने के बाद रूस और यूक्रेन के बीच पहला अहम समझौता इस्तानबुल में तुर्की और संयुक्त राष्ट्र की मदद से किए समझौतों के तहत अनाज निर्यात के लिए दोबारा खुल सकेंगे ब्लैक सी के बंदरगाह। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। बीते साल अक्टूबर से कश्मीर में टारगेटेड किलिंग के मामले बढ़े हैं और इसका शिकार हुए हैं घाटी में रहने वाले कश्मीरी पंडित और गैर कश्मीरी। इन घटनाओं को लेकर कई कश्मीरी पंडितों में नाराजगी भी है और सरकार से निराशा भी। क्यों, इसी की बात आज कवर स्टोरी में। बुधवार को केंद्र सरकार ने संसद में दिए गए एक जवाब में कहा कि अगस्त 2019 से लेकर इस साल 9 जुलाई तक एक भी कश्मीरी पंडित घाटी से माइग्रेट नहीं हुए हैं। लेकिन बीबीसी ने पाया कि ज़मीनी हकीकत सरकार के दावों से थोड़ी अलग है। घाटी में नौकरी करने वाले अधिकतर कश्मीरी पंडित जम्मू वापस जा चुके हैं। क्यों आजकल कश्मीर में नहीं रहना चाहते कई कश्मीरी पंडित? क्यों ट्रांजिट कैंप कईयों को कैद से लगते हैं? देखिए कश्मीर से बीबीसी संवाददाता कीर्ति दुबे की ये रिपोर्ट।
तीस साल बाद एक बार फिर घाटी में रहने वाले कश्मीरी पंडित डर के साए में जी रहे हैं।
आधिकारिक आंकड़े कहते हैं कि अगस्त 2019 से कश्मीर में 14 हिंदुओं और गैर कश्मीरियों की टारगेटेड किलिंग की गई है। इनमें चार कश्मीरी पंडित हैं। लेकिन इस साल 12 मई को राहुल भट्ट को जिस तरह मारा गया, उसने घाटी में कश्मीरी पंडितों के लिए जैसे नब्बे का दौर वापस ला दिया हो। राहुल भट्ट को चंदूरा के तहसील ऑफ़िस में घुसकर गोली मारी गई और ये टारगेटेड किलिंग का पहला ऐसा मामला था जहाँ कड़ी सिक्योरिटी के बीच हमलावरों ने पहले राहुल का नाम पूछा और फिर पाँच गोली मारी। राहुल भट्ट की मौत उन टारगेटेड किलिंग वाले पैटर्न का हिस्सा है जो 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और 35 से हटने के बाद बीते साल अक्टूबर से तेज हो गई है।
नहीं है, चाचू है इसके।
राहुल की पत्नी मीनाक्षी ने अपने पति के साथ बुढ़ापे में हरिद्वार बसने की तैयारी की थी, लेकिन मीनाक्षी और राहुल भट्ट का साथ महज नौ साल का ही रहा।
जब अकेले बैठती हूँ तब याद आती है उसकी, ऐसे अपने आप को बिजी रखने की कोशिश। मतलब मुझे कहा, मैंने सोचा था कि शाम को वो आएगा ही नहीं घर। मैं बोलती थी उसको, हम जब रिटायर हो जाओगे आप फिर हम हरिद्वार जाएंगे, बेटी की शादी कर देंगे। अगर उस वक्त उसकी भी पोस्टिंग पास होती तो क्या पता उसके साथ आज ये नहीं हुआ होता।
राहुल भट्ट चंदूरा तहसील में क्लर्क थे और उन्हें ये नौकरी पीएम रिहेबिलिटेशन प्लान के तहत मिली थी। राहुल का परिवार उन चंद कश्मीरी परिवारों में से एक था जिसे सरकार के ट्रांजिट कैंप में क्वार्टर मिला। वो बडगाम के शेखपुरा कैंप में रह रहे थे, जो सबसे ज्यादा हाई सिक्योरिटी वाला कैंप माना जाता है। साल 2008 में मनमोहन सरकार ने कश्मीरी पंडितों के लिए रिहेबिलिटेशन पैकेज अनाउंस किया। 2010 में इस पैकेज के तहत पहली बार रिक्रूटमेंट हुई। आज 12 साल बाद लगभग 5000 लोग इस पैकेज के तहत वैली में नौकरी कर रहे हैं, लेकिन इनमें से सिर्फ 20% लोगों को ही गवर्नमेंट रन सिक्योर अकोमोडेशन मिल पाई है। अमित रैना उनमें से एक हैं जिन्हें ट्रांजिट कैंप में जगह नहीं मिली और वो अपने परिवार के साथ किराए के मकान में रहते हैं। हालात ऐसे हैं कि अमित और उनका परिवार घर से बाहर नहीं निकलता।
जो ट्रांजिट कैंप्स में रह रहे हैं वो बहुत कम लोग हैं और जो रेंट पे रह रहे हैं वो मोर देन 70% लोग रेंट पे रह रहे हैं। हम तो घर से पाँव बाहर रखने में कम से कम 100 बारी सोचते हैं। एलजी साहब अपने संबोधन में ये एक बात बोलते हैं, जो अपने शेडोज़ है उनसे भी सावधान रहना चाहिए। जिनके पास इतनी सिक्योरिटी है, 3 लेयर सिक्योरिटी है, अगर उनके लिए ये क्वेश्चन मार्क है यहाँ की सिक्योरिटी, तो हम आम लोगों के लिए क्या?
साल 2008 में जब यूपीए सरकार ने ये पैकेज लाया था तो इसमें 3000 लोगों को नौकरी देने की बात कही गई। इसके बाद मोदी सरकार ने 3000 एडिशनल पोस्ट निकाली और इस तरह कुल 6000 लोगों को नौकरी देने और सुरक्षित घर देने का वादा किया गया था।
कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के पक्ष में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि इससे पंडितों के लिए कश्मीर में दोबारा बसने की राह आसान हो जाएगी।
और ये 6000 लोगों को कश्मीर घाटी में घर के साथ 2022 के साथ हम बसा देंगे और वर्षों पुराना हमारा स्वप्न समाप्त।
लेकिन कश्मीरी पंडित खुद इस बात से कितने सहमत हैं?
उनके लिए शायद ये पॉइंट ऑफ प्रेस्टीज बन गया है। वो दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि भाई हमने कश्मीरी पंडितों को रिहेबिलिटेट किया है, वो वापस आ गए हैं कश्मीर, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। रिहेबिलिटेशन के नाम पे तो धोखा है ये, क्योंकि अभी जो हमें ये अकोमोडेशन प्रोवाइड की है प्री फैब्रिकेटेड शीट्स है, कंक्रीट भी नहीं है ये, और वो भी शेयरिंग पे। आप खुद देख लीजिए, एक फ्लैट में 10-10 11-11 बंदे रह रहे हैं। ये सेंटर जेल है समझ लीजिए हमारे लिए। डेढ़ साल से जो ये टारगेट किलिंग्स हो रही है और जो रिसेंटली राहुल भट्ट जी की हुई, उसके बाद यहाँ लॉक किया जाता है, हमें बाहर नहीं जाने दिया जाता है।
टारगेटेड किलिंग के बढ़ते मामले को देखते हुए कश्मीरी पंडित वैली से बाहर पोस्टिंग मांग रहे हैं, लेकिन सरकार ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया है, बल्कि इसके बदले केंद्र सरकार इन्हें हेडक्वार्टर और सेफ जोन में पोस्टिंग दे रही है। कुछ डिपार्टमेंट में पीएम पैकेज के तहत नौकरी कर रहे लोगों को आनन फानन में प्रमोशन भी दिए जा रहे हैं।
They are doing appeasement this time ताकि ये लोग यहाँ टिक जाएं। मतलब हम इनको ये चीज़ देंगे तो ये यहाँ रुकेंगे, बट ये वो एक गलत फहमी है। हम बच्चे नहीं है कि टॉफ़ी दिया तो बुला लिया अपने पास में, वैसा तो होगा नहीं। ऑफिस हम लोग जा नहीं पा रहे क्योंकि हमें डर है। ऐसा है कि जब कोई मीडिया पर्सन यहाँ पे आके डल गेट पे टूरिस्ट से पूछता है कि यहाँ पे कैसा है, तो वो बोलते हैं सब ठीक है। मतलब उनकी बात की इतनी इंपॉर्टेंस है कि वो कहते हैं ठीक है तो सब ठीक है। जब हम कह रहे हैं यहाँ ठीक नहीं है तो तब ठीक क्यों नहीं है?
जिन लोगों को ट्रांजिट कैंप में क्वार्टर मिले हैं उनकी जिंदगी भी आसान नहीं है। यहाँ रह रहे लोगों ने कैंप से बाहर की दुनिया महीनों से नहीं देखी है। यहाँ रहने वाले कश्मीरी पंडित इस वक्त सिर्फ एक चीज मांग रहे हैं और वो है अपनी जान की सुरक्षा।
कि वो बोल रहे हैं आपको सेफर जोन्स मिलेंगे। सेफर जोन्स कौन से है यहाँ? जो राहुल भट्ट की किलिंग हुई है वो मजिस्ट्रेट ऑफिस में हुई है, उधर कितनी सेफ्टी थी। और अब जो यहाँ मैक्सिमम टीचर्स है एजुकेशन डिपार्टमेंट के, वहाँ कैसे ये सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे? अब ये बोल रहे हैं हम हेडक्वार्टर्स ले लेंगे। एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए कौन सा हेडक्वार्टर है? वो क्या सीओ को पढ़ाने जाएंगे वहाँ? उनको तो बच्चों को ही पढ़ाना है, गाँव में जाना है।
13 मई को जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने मामले की जांच के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाई थी। आज तक उस जांच का क्या हुआ इसकी जानकारी ना तो मीडिया के सामने आई और ना ही राहुल के परिवार को मिली।
एसआईटी का मतलब ये होता है कि इन्वेस्टिगेशन करे प्रॉपर और इन्फॉर्म भी करे। हम लोगों को भी उसमें कम से कम इन्फॉर्म करे कि किस स्टेज पर इंक्वायरी पहुंच गई है। आज तक हमने यह ना पता है हमें सिट में कौन कौन सा मेंबर है, उन्होंने अपने हिसाब से लगाए, अपनी आसाइश के लिए बंदे लगाए, कोई रिपोर्ट उन्होंने भी नहीं दे दिया। लिहाजा इसका ये मतलब ये है कि साइलेंट हो गया, केस रफा दफा हो गया है।
बीबीसी ने जम्मू कश्मीर के एलजी ऑफिस से संपर्क किया, लेकिन हमें उनकी ओर से कोई जवाब नहीं मिला।
कश्मीरी पंडित बीते दो महीने से दफ्तर नहीं गए हैं और जो घाटी में रह रहे हैं वे अपने घरों से बाहर नहीं निकलते।
और ब्रेक के बाद दिखाएंगे श्रीलंका में नए राष्ट्रपति के बाद बने नए प्रधानमंत्री, क्या बदलेगी श्रीलंका की दशा? बीबीसी दुनिया में अभी है बहुत कुछ बाकी, बने रहिए हमारे साथ। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं विदित मेहरा। श्रीलंका को अब नए राष्ट्रपति के साथ साथ नए प्रधानमंत्री भी मिल गए हैं। सांसद दिनेश गुणावर्धने ने राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे की मौजूदगी में आज प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली। वो यूनिटी गवर्नमेंट का हिस्सा होंगे। कैबिनेट के कई मंत्रियों ने भी आज ही शपथ ली, जिसमें कुछ विपक्ष के सांसद भी हैं। राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने भी गुरुवार को ही शपथ ली थी। आर्थिक मुश्किल से जूझ रहे श्रीलंका के वित्त मंत्री का पद उन्होंने अपने पास ही रखा है। इससे पहले शुक्रवार सुबह सुबह राजधानी कोलंबो में सुरक्षा बलों ने प्रदर्शनकारियों के धरनों की जगहों पर धावा बोला। इस दौरान बीबीसी के एक वीडियो जर्नलिस्ट को भी पीटा गया। एक सैनिक ने उनसे उनका मोबाइल छीन लिया और उसमें मौजूद वीडियो डिलीट कर दिए। सेना की ये कार्रवाई रानिल विक्रमसिंघे के राष्ट्रपति बनने के बाद हुई है। माना जा रहा है कि नए राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे जनता के बीच लोकप्रिय नहीं हैं और उन्होंने प्रदर्शनकारियों के खिलाफ कार्रवाई की बात की थी। पूर्व राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे के देश छोड़कर भाग जाने के बाद रानिल विक्रम रानिल राष्ट्रपति चुने गए थे और श्रीलंका के कई लोग मानते हैं कि वो गोटाबाया राजपक्षे के करीबी हैं। और जब सुरक्षा बलों ने प्रदर्शनकारियों को हटाया तब बीबीसी संवाददाता अनबरासन एथिराजन वहां पर मौजूद थे। तब क्या हुआ, देखिए।
Security forces have now entered.
सुरक्षा बल अब यहाँ आ गए हैं जहाँ प्रदर्शन हो रहे थे। यहाँ आकर वो टेंट हटा रहे हैं जो यहाँ महीनों से लगे थे। सुरक्षा बलों के यहाँ आने से तनाव बढ़ गया है। वो मीडिया को तस्वीरें भी नहीं लेने दे रहे हैं। प्रदर्शनकारियों को पहले से ही डर था कि रानिल विक्रमसिंघे के राष्ट्रपति बनने के बाद ऐसा हो सकता है।
Ranil Wickremesinghe took over.
और ताज़ा जानकारी के लिए सीधे चलते हैं कोलंबो में मौजूद बीबीसी संवाददाता आमिर पीरजादा के पास। आमिर, जो कार्रवाई कल हुई हम सबने देखा, आज मौजूदा सूरत हाल क्या है?
आज के अभी के अगर हालातों की अगर हम बात करें, मैं अभी गॉल फेस रोड पे ही हूँ, जो ठीक मेरे सामने जहाँ पे कल की कार्रवाई हुई वो यहाँ से तकरीबन 100 मीटर की दूरी पे है। तो यहाँ पे अभी भी सुरक्षा बलों की तैनाती है, सैकड़ों में फोर्सेस की तैनाती है। जो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट का सेक्रेटरीट है यानी ऑफिस, उस ऑफिस को कल श्रीलंकन फोर्सेस ने रिक्लेम किया, जो क्योंकि जो तब तक वो ऑफिस ऑफिस श्रीलंकन जो यहाँ के प्रोटेस्टर्स थे उनके कब्जे में था, जो उन्होंने 9 जुलाई को उन्हें अपने कब्जे में लिया था, लेकिन कल यहाँ के सिक्योरिटी फोर्सेस ने जब कार्रवाई की, वहाँ से प्रोटेस्टर्स को भगाया, उनके टेंट्स फाड़े और उसके बाद उन लोगों ने उस ऑफिस को अपने कब्जे में लिया। लेकिन उस वजह से ये हुआ, ये जो पूरा रोड है गॉल फेस रोड, जो एक प्रोटेस्ट साइट भी मानी जाती पिछले तीन महीने से ये प्रोटेस्टर्स इस सड़क पे ही रहते थे, जहाँ पे उन्होंने अलग अलग तंबू गाड़े थे और उसमें प्रोटेस्टर्स रहते थे। लेकिन अब ये रोड ब्लॉक्ड है, एटलीस्ट उन जगहों पे जहाँ पे प्रेसिडेंट सेक्रेटरीट है उसको बंद किया गया है, फोर्सेस की तैनाती। इनफैक्ट हमारे होटल के सामने दो आर्म्ड गाड़ियाँ खड़ी है, चारों ओर तैनाती है। लेकिन कल के उस कार्रवाई, जो कार्रवाई फोर्सेस ने यहाँ पे की, उसके बाद एक उसका एक बड़ा रिएक्शन देखने को मिला। आज एटलीस्ट हमने दो जगहों पे प्रोटेस्ट देखे, एक यहाँ पे जहाँ पे ऑलरेडी गोटा गामा जिसको जो प्रोटेस्ट का एक साइट है वहाँ पे प्रोटेस्ट हमने देखा, एंड then यहाँ से तकरीबन 200 मीटर की दूरी पे और एक जगह पे जो एंट्री पॉइंट है वहाँ पे भी हमने प्रोटेस्ट देखे। आ, कल तक जो प्रोटेस्ट मूवमेंट हमें ख़त्म होते हुए दिखाई दे रही थी, क्योंकि कल प्रोटेस्टर्स ने यह कहा था कि जो प्रेसिडेंट सेक्रेटरीट है इसको हम आज यानी फ्राइडे के दिन वो रिटर्न करने वाले थे। आ, हमें लग रहा था जो जो मूवमेंट ख़त्म होते हुए दिखाई दे रही थी वो अभी वापस पिक कर रही है, क्योंकि आज सडनली लोग वापस इस मूवमेंट में जुड़ रहे हैं। हमने अलग अलग जगहों पर लोगों को जुड़ते हुए देखा, नारे लगाते हुए देखा, फोर्सेस के साथ आर्ग्यूमेंट करते हुए देखा।
जी आमिर, अब नया प्रधानमंत्री मिल गया है, नए राष्ट्रपति हैं, रोड आगे की क्या है?
देखिए, अभी अगर हम श्रीलंका की बात करें, नए प्रधानमंत्री या नए जो कैबिनेट मिनिस्टर्स चुने गए, जिसमें 18 कैबिनेट मिनिस्टर्स चुने गए इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर, ऑन ग्राउंड लोगों के अंदर उतना एक्साइटमेंट नहीं है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर हमसे बात करने के लिए और इस तमाम जानकारी के लिए। और श्रीलंका को चीन ने कर्ज में बड़ी रकम दी है। अब चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने मदद की पेशकश की है ताकि श्रीलंका की आर्थिक मुश्किलें कम हो सकें। श्रीलंका की नई सरकार के सामने देश की आर्थिक हालत को पटरी पर लाने की चुनौती है। और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे वो टेलीस्कोप जो ब्रह्मांड के नए रहस्यों से पर्दा उठा रहा है। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं विदित मेहरा। अब बात एक ऐसे टेलीस्कोप की जो ब्रह्मांड के रहस्य ढूंढ रहा है, और ये रहस्य है न्यूट्रॉन स्टार। ये डेड स्टार्स माने जाते हैं जो धरती से अरबों किलोमीटर की दूरी पर होते हैं। इससे आसमां के बारे में और गहराई से जानने का मौका मिलेगा। बीबीसी संवाददाता पल्लव घोष की ये रिपोर्ट।
बादलों से भी ऊपर, वहाँ तक जिसे कुछ लोग स्वर्ग का दरवाजा कह सकते हैं, एक नया टेलीस्कोप है जो ब्रह्मांड में मौजूद सबसे रहस्यमयी चीज न्यूट्रॉन स्टार को ढूंढ रहा है। ये ब्रह्मांड में सबसे छोटे और घने माने जाते हैं, फिर भी इतने भारी कि इसके एक छोटे से टुकड़े का वजन आठ अरब लोगों के भार के बराबर होता है। अब वैज्ञानिकों ने इनका पता लगाने का एक नया तरीका ढूंढा है।
Neutron stars powerful gravity.
न्यूट्रॉन स्टार में गुरुत्वाकर्षण इतना ज्यादा है कि वे एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं और आखिर में एक साथ मिल जाते हैं।
They're drawn together eventually merge. When that happens,
जब वे साथ मिलते हैं तो चमकदार रोशनी बनती है और ब्रह्मांड में एक झटका सा महसूस होता है।
the universe. When that shock wave is detected on Earth, the new telescope scrambles into action finds the exact location of the
जब इस झटके के बारे में धरती पर पता चलता है तो ये नया टेलीस्कोप एक्शन में आ जाता है और ये पता लगाता है कि रोशनी वास्तव में आ कहाँ से रही है। खगोलविदों को तेजी से काम करना होता है क्योंकि ये चमकीली रोशनी केवल दो दिन मौजूद रहती है और इस नामुमकिन सी खोज में कंप्यूटर बहुत मदद करते हैं। रिसर्चर्स हर रात की तस्वीरों को देखते हैं, साथ ही ये भी देखते हैं कि क्या न्यूट्रॉन स्टार के टकराने से पहले वहां कोई रोशनी मौजूद थी या नहीं।
आपको लगता होगा कि इनके टकराने से तेज धमाका होता है, काफ़ी रोशनी होती है तो इन्हें ढूंढना काफ़ी आसान होगा। लेकिन हमें करोड़ों तारों में से एक को ढूंढना होता है। हमें इसे तेज़ी से करना होता है क्योंकि ये कुछ दिन में गायब हो जाते हैं।
ये टकराव ऐसे हालात पैदा करते हैं जो हमें विज्ञान की गहराई तक लेकर जाते हैं। ये हमें कुछ रहस्यों का जवाब दे सकता है, जैसे ब्रह्मांड में सोने और प्लेटिनम जैसे भारी तत्वों का निर्माण कैसे होता है। ब्रिटेन का ये टेलीस्कोप गोटू काफी तेजी से काम करता है और अपने ऊपर आसमान को तेजी से स्कैन कर सकता है।
जब कोई अहम घटना होती है तो इससे ज़्यादा जानकारी निकालने की कोशिश की जाती है और ऐसे काम करके काफ़ी अच्छा महसूस होता है।
इन उपकरणों के जरिए रिसर्चर्स यूनिवर्स के बारे में पहले से ज्यादा तेजी से पता कर पा रहे हैं। हालांकि इस टेलीस्कोप के जरिए अभी तक बस एक न्यूट्रॉन स्टार के टकराव की घटना का पता चल पाया है।
और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बी बी सी विदित। आज के लिए इतना ही।